अपने शहर की लेटेस्ट खबरों के लिए न्यूज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।
पहला सवाल है कि जिस शहर में मुख्यमंत्री रहते हैं और वहीं अपराधी पचास लाख पच्चीस लाख रुपया लूट लेता है और मुख्यमंत्री मस्त रहते हैं, पूरा बिहार अपराध से त्रस्त है, गैंग रेप से त्रस्त है, दंगाइयों से त्रस्त है। बिहार और देश का माहौल बिल्कुल अलार्मिंग पोजीशन पर है इस देश के डेमोक्रेसी के लिए। बिहार के ग्यारह करोड़ तैंतीस लाख लोग लगभग अपराधी माफियाओं के निशाने पर है। इस बिहार की कोई भी बेटी और मां घर से निकलती नहीं है, कैद हो चुकी है। मेरा सवाल नीतीश कुमार जी से है, हाजीपुर बिहार का एक ऐसा शहर था जहां कुछ उम्मीदें कभी बिहार की जगी थी, रोजगार को लेकर, इकोनॉमी को लेकर। बिहार आज के डेट में अपराध का शरणास्थली बना हुआ है, सेक्स रैकेट का शरणास्थली हाजीपुर बना हुआ है, अपराध का शरणास्थली बना हुआ है, गैंग रेप का शरणास्थली बना हुआ है। लगातार यहाँ देश की सबसे बड़ी डकैती सोना की और लगातार हत्या, गैंग वार भी, आम लोगों का वार भी। आज तीन दिन चार दिन पहले लॉयर को मारा गया, फिर आज Rakesh Yadav जी को मार दिया गया और कह के मार दिया गया, जिससे कुछ दिन पूर्व अपराध को लेकर के बहस हुई। अपराध के विरोध के कारण और बहस के कारण Rakesh Yadav जी निशाने पर चले और सबको पता है कि Rakesh Yadav को किसने मारा। आखिर सरकार बिहार को, जनता को अपराधी और माफिया और इन दरिंदों के हाथ में क्यों छोड़ दी? क्या उनके लिए बेटियों से ज्यादा और आम आदमी के जीवन से ज्यादा हरियाली और दारू ज्यादा महत्वपूर्ण है? जब बिहार की एक जनता नहीं बचेगी और बिहार की बेटी एक रूम में कैद हो जाएंगे, और दारू पर आप वोट किससे लेंगे नीतीश जी?
मुझे लगता है कि नॉर्थ ईस्ट कश्मीर से भी ज्यादा बदतर स्थिति और नक्सलियों से भी ज्यादा बदतर स्थिति आज बिहार की है, जहां अपराधियों का नंगा नाच हो रहा। मैं उम्मीद करता हूं अविलंब इसकी पटना हेडक्वार्टर से एक न्यायिक जांच, एस I T की जांच हो कि इसमें कौन कौन लोग इन्वॉल्व हैं, किसी पीछे से और बड़े लोगों का हाथ तो नहीं है, किसी की भूमिका तो नहीं है। दूसरा, तीन महीने के अंदर एस पी डी ट्रायल करके अविलंब उसको फांसी की सजा दी जाए, उस परिवार को सुरक्षा की व्यवस्था की जाए। दूसरा, नीतीश कुमार जी, लगातार आपकी पुलिस आतंकवादियों से ज्यादा खराब रोल कर रही है। मुंह में राम बगल में छुरी, नीतीश कुमार भीतर कुछ बाहर कुछ। हम जानना चाहते हैं, सीतामढ़ी के परिहार में बी जे पी के विधायक और पूर्व विधायक ने जिस तरीके से एक धर्म विशेष लोगों के मोहल्ले में जाके गाली गलौज, गोली मारो सालों को, निकलो गद, गद्दारों को मारो मार, तो गाली, मतलब लैंग्वेज का पूरा वायरल है वो। आपने अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की। आप दंगा फैलाना चाहते हैं, आपकी सरकार के जो पार्टनर है वो बिहार में दंगा पैदा करना चाहते हैं, मेरा सीधा आरोप है। दूसरा, औरंगाबाद में आपकी पुलिस घर ढुक ढुक करके मारती है, घर ढुक ढुक गाड़ी को चूर कर देती है। ये उत्तर प्रदेश नीतीश जी नहीं है कि पचास से ज्यादा उत्तर प्रदेश में हमले हो चुके हैं, मारे जा चुके हैं। कल बीस जगहों पर, बीस जिले में इंटरनेट बंद था। आतंक और आतंकवादियों का राज है उत्तर प्रदेश में, आतंक का माहौल है। पूरे देश में कहीं भी दंगा नहीं हुआ, अमन चैन से अधिकार और भारत बचाने और देश के संविधान की रक्षा की आवाज उठ रही है सभी जगह। सारे साहित्यकार, सामाजिक लोग सड़कों पर हैं। उसके बाद आपके बिहार में पुलिस की गुंडई जिस तरीके से औरंगाबाद में देखने को और सीतामढ़ी में देखने को मिला अन्य जगहों पर, और आपके घटक दल लगातार दंगा पैदा करने में लगे हुए हैं। नीतीश कुमार जी, आपको रिजाइन करना चाहिए।
और इस जो लगातार धर्म के आधार पर उत्तर प्रदेश में गोली चलवा रही हो और बिहार में धार्मिक उन्माद पैदा करने की बात कर रही हो और आप कार्रवाई तक नहीं करते, इसलिए आप नंगे हो चुके हैं। आप बिहार की जनता एक मिनट भी आपको देखना नहीं चाहती। मैं औरंगाबाद के पुलिस पर इंक्वायरी की मांग करता हूं, वहां के पदाधिकारी पर, वहां के सीनियर पदाधिकारी पर, और जो इसमें दोषी हैं उसको सजा दी जाए। सीतामढ़ी परिहार के विधायक और पूर्व विधायक पर हम इंक्वायरी अविलंब गिरफ्तार करने की मांग करते हैं कि अविलंब यदि आप गिरफ्तार नहीं किए और पुलिस की गुंडई जारी रही तो चार तारीख के बाद पटना में अनिश्चितकालीन सत्याग्रह करेंगे। इस पुलिस की गुंडई और इस देश में धार्मिक उन्माद पैदा करके देश बंटवारे और आम आदमी को मारने का लड़ाई हमारी आर पार की है, कोई कंप्रोमाइज नहीं है। नीतीश कुमार जी, तीसरा मेरा सीधा है, बालू, आप आम जनता पर बोझ बन बन चुके हैं। अब आपको आम जनता किसी भी परिस्थिति में रखना चाह पसंद ही करती। नीतीश जी नहीं संभलता है तो आप मुख्यमंत्री बने रहिए। आप पुलिस विभाग पप्पू यादव को मात्र एक महीने के लिए as a agreement as a agreement affidavit, एक महीने के अंदर इस बिहार में एक भी अपराधी बचा तो हम राजनीति से संन्यास लें।
क्या पद चाहते हैं उसमें, क्या रोल होगा?
कुछ नहीं, पुलिस डिपार्टमेंट दे दो, कोई रोल नहीं, कोई मुख्यमंत्री मंत्री नहीं। आप बिना पोर्टफोलियो के भी तो लोग काम करते हैं ना, बिना पद के। आप एक महीना पप्पू यादव को आप पुलिस विभाग का मंत्रालय सौंप दीजिए और एक महीने के अंदर एक अपराधी इस बिहार का बिहार में रहा तो बचा, हम राजनीति से संन्यास लें। रामराज नहीं दिखा, हम पताल में भी होगा। हाजीपुर के एक एक अपराधी सोना लूट से लेकर पेट्रोल लूट तक गैंग वार से लेकर आम आदमी के वार तक, और जो लोग नेता इन्वॉल्व है इसमें उसको भी उसको भी खत्म करेंगे। उसका भी जगह, उन नेताओं का जगह भी शमशान होगा। बिल्कुल।
ये कानून सम्मत होगा क्या इस तरह की बात? तो
किसने कह दिया कानून सम्मत है? यदि कोई आदमखोर घर ढूक जाएगा और मारेगा और काट मार करेगा, कोई हाथी घर ढूक जाता है और दस ठो आदमी को मार देता है तो जानवर को मारा जाता है कि नहीं? तो जब आदमी आदमखोर होगा तो उसको समाज बचाने के लिए हमें निर्णय तो कठोर लेने होंगे, बेटी को बचाने के लिए हमें निर्णय तो लेने होंगे। और साफ है, जो चार मर्डर में और चार डकैती में और दो बलात्कार में इन्वॉल्व होंगे उसको या तो बिहार छोड़ना पड़ेगा या तो उसको शमशान में जाना पड़ेगा, जेल हम नहीं भेजेंगे।
आपको लगता है आपकी बात नीतीश कुमार को पसंद आएगा, वो सम्मान लेंगे?
नीतीश कुमार जी या इन नेताओं का घर ही पूरा का पूरा सत्ता और घर इस बिहार के इन माफिया अपराधियों से ही चल रहा है, पूरा साम्राज्य ही चल रहा है। सारे एम एल ए, एम पी, मंत्री, संतरी, कौन लोग नरूना बलात्कार में इन्वॉल्व नहीं है? कौन लोग हाजीपुर मुजफ्फरपुर के जमीन के दलालों में इन्वॉल्व नहीं है? ये कौन सोना है जो राजस्थान से लूट के लाया हुआ सोना है, वही घूम रहा है, क्विंटल का क्विंटल सोना। जेल में रह करके मर्डर करवाता है। मैं आपसे पूछता हूं, ऐसे आदमी को जिंदा रहने का राइट क्या है? मैं सीधा हूं, मैं नहीं छोड़ूंगा। कुछ कहना है इस पे? मैं जिस दिन आऊंगा उस दिन मैं शूट एंड साइट करवा दूंगा ऑर्डर से, मैं बाद में देखूंगा क्या हो। समाज बचाने के लिए मैं कोई निर्णय ले सकता हूं। बिहार के रामराज और बिहार की बेटी को आजाद करने के लिए मैं अपने आप को समाप्त कर सकता हूं। जिसको जो बोलना हो बोले, मुझे कोई आपत्ति नहीं। पानी सर से बाहर जा चुका है, अब इन अपराधियों का जगह जेल में नहीं है। मैं बहुत क्लियर हूं, इन बलात्कारियों का जगह जेल में नहीं है। मैं बहुत क्लियर हूं, इन समाज में नफरत पैदा करने वाले का जगह जेल में नहीं है। या तो वो बिहार छोड़ दे या तो वो शमशान।
एस पी डी ट्रायल हमारी गवर्नमेंट आएगी तो हर अपराधियों का एस पी डी ट्रायल तीन महीना के अंदर करेगी। माफिया, अपराधी, इन लोगों का ट्रायल तीन महीने के अंदर, बलात्कारियों का एस पी डी ट्रायल एक महीने के अंदर, तीस दिन के अंदर हम बलात्कारियों को फांसी देंगे और तीन महीने के अंदर हम मर्डरर को फांसी देंगे, कोई कंप्रोमाइज नहीं।
अच्छा, ये Rakesh Yadav हत्या मामले में सब लगता है कि जो अपराध का विरोध कर रहे थे उसका खामियाजा उनको भुगतना।
सर, मैंने तो आपको कहा कि Rakesh Yadav से तीन चार पांच दिनों के अंदर, दस दिनों के अंदर किस माफियाओं का कहीं डिस्कशन हुआ, गाली गलौज हुआ, किन लोगों ने कहा कि मार देंगे?
जी,
Rakesh Yadav की हत्या में कंप्लीट अपराधियों का हाथ है। अब इसके पीछे और कौन कौन लोग हैं तो, तो जांच का विषय है, लेकिन Rakesh Yadav को मारने में अपराधी की भूमिका सबसे अहम।
क्या मांग करते हैं Rakesh Yadav के मामले में?
मैंने तो कहा इसकी जांच न्यायिक जांच हो, या तो पटना हेडक्वार्टर एक एस I T बैठाए और उसकी पूरी जांच करे, कौन कौन लोग इन्वॉल्व हैं, उसको अपराधियों को या तो ठोके या तो तीन महीने के अंदर स्पीडी ट्रायल करे, अन्यथा जरूरत होगी तो हमारी पार्टी और सभी लोग, सब समाज के लोग मिलकर हाजीपुर को बंद करें।